Welcome to my channel. आज हम बनाएंगे mix Achar, जो कि खाने में टेस्टी और मज़ेदार भी और हेल्दी भी हो जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, आज हम बताते हैं mix Achar बनाना। हेल्दी और mix Achar बनाने के लिए सबसे पहले मैंने इन सारी चीज़ों को अच्छे से धोकर पानी को पोंछ लें और पोंछने के बाद अच्छे से इसे काट कर मैंने रख दी हूँ। तो मैंने क्या-क्या लिया है mix Achar के लिए, तो सबसे पहले यहाँ पर देख सकते हैं मैंने मूली लिया है। मूली मैंने 500 ग्राम लिया है। यहाँ 250 ग्राम गाजर लिया है। यहाँ पर मिर्च मैंने 50 ग्राम लिया है और ये दो शिमला मिर्च मैंने लिए हैं और बीच में है अदरक। तो अच्छे से इसे पहले इस तरह से तैयार कर लें। आप इसे किसी भी शेप में काट सकते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि मैंने इस तरह का शेप लिया है। तो आप लंबे वाले भी ले सकते हैं, आपकी जो इच्छा हो, जैसा आपको लगता हो अचार बनाना, वैसा ही आप यहाँ पर लें। तो इससे मैंने लंबे पीसेस में काटा है और मिर्च को मैंने इस तरह से काट कर रख लिया है। और मैंने यहाँ पर देख सकते हैं शिमला मिर्च भी मैंने इस तरह से काटा है। तो इसी तरह से आप सभी को काट लें। तो सबसे पहले यहाँ पर सभी चीज़ों को मैंने काट कर रख चुकी हूँ। तो अब आगे देखते हैं। मैंने एक ले लिया है यहाँ पर भगोना, यानी कि ये कठौत भी इसे कहते हैं। तो यहाँ पर एक कठौत ले लें जिसमें आटा वगैरह आप सानते हैं, गूँथते हैं, ऐसे फैले बर्तन ले लें जो कि आपके पास अवेलेबल होता ही है हर किसी के पास। तो सबसे पहले बर्तन लेने के बाद हम जितना भी कटे हुए सब्जियां हैं उसे मैं इसमें डाल देते हैं। ये mix Achar है जो कि बहुत ही स्वाद बनने के बाद लगता है, आपको बहुत ही अच्छा लगेगा और हेल्दी भी रहता है। तो ऐसे अपने घर में ज़रूर बनाएं और मैं बहुत ही आसान तरीका आप लोगों को दिखाऊंगी जो कि बहुत ही इजीली बन जाएगा और सालों साल इसे रख सकते हैं। सबसे पहले इसमें हम नमक डालेंगे और एक चम्मच हल्दी भी डालेंगे। दोनों को डालकर अच्छे से इसे हम मिक्स करेंगे। चम्मच से हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लें और मिक्स अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसे अच्छे से एक जगह पर कर देंगे इस तरह से और ढक्कन इसको ढक देंगे और हमें एक घंटे के लिए छोड़ देना है ताकि हमारा जितना भी सब्जी का जो पानी है जो छोड़ दे। नमक डालने के बाद पानी बहुत सारा छोड़ता है। तो देख सकते हैं कि एक घंटा बाद हमारा पानी कितना सारा छोड़ दिया है।
अभी नमक इसलिए डाला जाता है ताकि सब्जियों का जितना भी पानी है वो निकल आए। अब हम एक लेंगे चलनी, जो कि आटा चालने वाला चलनी जो सभी के पास होता है, उसी चलनी में अच्छे से हम इसे छान लेंगे पानी को। तो देख सकते हैं पानी हमारा निकल चुका है और इसके बाद हम एक कटोरी लेंगे और इस तरह से रख देंगे, टेढ़ा थोड़ा सा रहेगा ताकि सारा पानी हमारा गर जाएगा। तो आधे घंटे बाद देख सकते हैं कि हमारा पानी गर चुका है। अब हम एक थाली में अच्छे से फैला लेंगे। तो हमारा जो है दो थाली में लगेगा क्योंकि एक थाली में नहीं होगा। तो दो थाली मैंने लिया है यहाँ पर, दोनों थाली में अच्छे से मैं इस तरह से फैला लेंगे। तो ये देखिए दो थाली में हम यहाँ पर फैला देंगे। अब हम इसे धूप में रखेंगे। इसे हमें धूप में पाँच छः घंटे के लिए रखना है ताकि जितना भी थोड़ा मोड़ा पानी इसमें है सब सूख जाए। तो मैंने यहाँ पर पाँच छः घंटे के लिए धूप में रखेंगे अभी। तो आपको दिखाएंगे पाँच छः घंटे बाद हमारा कितना पानी ये पूरा सूख जाता है। तो इसी तरह आप धूप में पाँच छः घंटे ज़रूर रखें। तो देख सकते हैं कि यहाँ पर पाँच छः घंटे के बाद कुछ ऐसा हमारा ये तैयार होकर आया है। तो देख सकते हैं पूरा पानी एक बूंद भी नहीं है। तो अब हम मसाले की तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पर फ्राई पैन में मैंने यहाँ पर काला सरसों रखा है एक चम्मच, और एक चम्मच मैंने पीली सरसों लिया है। आधी चम्मच मैंने यहाँ पर गोलकी लिया है, आधी चम्मच सौंफ लिया है, आधी चम्मच मैंने यहाँ पर मेथी दाने लिया है और आधी चम्मच जीरा लिया है और एक चम्मच धनिया लिया है। धनिया का क्वांटिटी थोड़ा सा बढ़ा भी सकते हैं। तो यहाँ पर अच्छी तरह से इसे हम भून लेंगे, ज़्यादा हमें जलाना नहीं है, बिल्कुल ही धीमी आंच पर ही मसालों को भूनें ताकि इसका जो सौंधापन आ जाए खिलकर हमारा मसाले और बेस्ट मसाला बनकर तैयार हो। और आधी चम्मच यहाँ पर अजवाइन मंगरैला मैंने डाला है। इन चीज़ों को डालने के बाद हम अच्छे से दो मिनट के लिए हम भून लेंगे धीमी आंच पर अच्छे से। तो इसे हम अच्छे से मिक्सी जार में पीस लेंगे घर पर ही। तो यहाँ पर अब हम यहाँ पर कढ़ाई चढ़ा दिया है। कढ़ाई में मैंने तेल डाला है। इसके बाद जब गर्म हो जाए हमारा तेल तो एक चुटकी हींग डाल दीजिएगा। एक चुटकी हींग डालने के बाद हम यहाँ पर गैस को ऑफ़ कर देंगे और ऑफ़ करने के बाद गैस को इसके बाद ही हम यहाँ पर जित mix Achar को डालेंगे। तो सभी सब्जियों को इसमें डाल देंगे अचार को और अच्छे से चलाएंगे। इसमें ध्यान दीजिएगा कि मैं गैस पर रखी हुई हूँ लेकिन यहाँ पर गैस ऑन नहीं है।
तो इस तरह से हम सभी मसाले को भी मिला लेंगे। तो देख सकते हैं कि हमारे मसाले पीस चुके हैं और थोड़ा सा हल्का दरदरा रखें मसाले को। अब हम मस, सभी मसाले को इसमें डाल देंगे। तो पूरा का पूरा मसाले ही डाल देते हैं क्योंकि इसी के हिसाब से मैंने सारा सामान लिया था। तो चलिए सभी को डाल देंगे और अच्छे से हम मिक्स करेंगे। तो फ्रेंड्स, इस तरह से हमें मिक्स कर लेना है सभी में। मसाले मिक्स हो जाएं, थोड़ा इसमें हल्का पीस जाएं तो सभी चीज़ों को अगर गर्म तेल में ही अगर डालेंगे तो बहुत ही बेस्ट अचार बनकर तैयार हो जाता है। तो देख सकते हैं कि अब ऊपर से हम थोड़ा सा हल्दी और मिलाएंगे क्योंकि थोड़ा सा हल्दी कम लग रहा था मुझे। तो थोड़ा सा आप टेस्ट करके देख लें इसके बाद, और इसके बाद नमक मिलाएं। अगर आपका नमक ठीक लग रहा है तो आप नमक बिल्कुल भी नहीं मिलाएं। यहाँ पर मैंने टेस्ट करके देखा है, नमक थोड़ा मुझे कम लग रहा था तो मैंने यहाँ पर नमक मिलाया है स्वाद अनुसार। तो चलिए मेरा बनकर तैयार हो चुका है। ऐसे ही आप घर पर बनाएं और खाएं। तो देख सकते हैं कितना हेल्दी और कितना अच्छा अचार बनकर तैयार हो गया है। और ऐसे बनाएंगे तो आपको सालों साल चलेगा ये अचार, mix Achar, और खाने में तो बहुत ही स्वादिष्ट लगेगा। मेरे बच्चे तो खूब खाए थे। तो चलिए आप भी अपने घर में बनाएं और बच्चों को healthy Achar दें खाने में। तो यहाँ पर अब हम जार में एक रख देते हैं। हाँ, एक बात याद रखिएगा कि हमारा ठंडा हो जाए पूरी तरह से तभी हम जार में रखेंगे। और इसे एक दो तीन दिनों के लिए हमें धूप में जार को रखे रहें। अचार और बनकर अच्छा से तैयार हो जाता है, इसका टेस्ट और बढ़ जाता है। तो धूप में रखना ज़रूरी है। तो देख सकते हैं कि हमारा अचार बिल्कुल ही टेस्टी नज़र आ रहा है। ऐसे ही आप भी बनाएं घर पर। और एक बात हमेशा याद रखिएगा कि धूप में अच्छे से सुखा लें ज़रूर, पानी एक बूंद रहना नहीं चाहिए, तभी आपको आपका अचार सालों साल चलेगा। तो चलिए आज की ये रेसिपीज़ आपको कैसा लगा, आज की ये अचार हमारी कैसा लगा, अगर अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ऐसे ही नए नए वीडियो और अच्छी चीज़, अच्छी रेसिपीज़ को आप लोगों को देखने को मिलेगा, खाने को मिलेगा। तो जल्दी जल्दी सब्सक्राइब कर लीजिए और बाय बाय, गुड डे।